चदरपूर शहर के मोटे के महावीर मंदिर में रामचरित मानस सम्मिलन चल रहा है जिसमें पारिक्षा धाम के पीठा धीश्वर मुख्य वक्ता के तौर पर शामिल हुए है इस कारकम में देश भर के चार बड़े विद्वानों का मंतृत किया गया है जो मानस पर चर्चा कर रहे हैं पीती शाम यहां भगवान राम के विवाह और धनुश यग्य पर चर्चा हुई इस व्याक्षान को सुनने के लिए शहर के अनेक मानस मर्मक गिलो भी पहुँचे और कथा का देर तक रस्पान किया आयोजन के बारे में मोटी के महावीर मंदिर समीती के अध्यक्ष विनोध रावत ने जानकारी दी स्री हनमान जनमोस्तों के उपलक्ष में यह उन्चास्मा वर्स है जिसके तार्तम में स्री रामचरत मानस संबिलन का आयोजन प्रतिवर्स किया जाता है इसी क्रम में तीन तारिक को सामोहिक सुंदरकान पाठ एवं चार तारिक से साम को साढ़े पांच वजे से निरंतर साढ़े नो वजे तक हमारे बाहर से पधारे हुए बक्ताओं के द्वारा स्री रामचरत मानस पर प्रवचन का कारक्रम लगा थार चल रहा है जो कि 10 तारिक तक चलेगा 11 तारिक को हवन एवं भन्नारे का कारक्रम है सहर के सभी भाई बंधों से जो भक्त प्रेमी लोग हैं उनसे हमारा निवेदन है कि आकर के कथा स्रमन करें अपने जीवन को सफल बनाए करक्रम में राम कथा सुनकर कई लोगों ने इस कथा को जीवन में उतारने का भी संकल्प लिया बड़ी संख्या में इस कथा को सुनने के लिए प्रती दिन लोग यहां पहुँच रहे हैं यह उन्चासमा वर्ष है जब मोटे की महावीर मंदिर में मानस सम्मिलन का आउजन किया जा रहा है बहुत यह अच्छा लगा कथा सुनने से क्याय के साल में एक बार कथा होती है यहां पर मोटे की महावीर में तो उससे कि आए भगवान का चरत हमें सुनने को मिलता है और यह चरत सुनने के बाद हम अपने जीवन में इपारने का प्रयास करते हैं और जितने भी सिद्धार लोग आते हैं और कथा सुनते हैं उनको भी अपने परिवार में ये मेसिज देने का आउस्तर प्राप्त होता है उनको अपने परिवार को समझाते हैं कि देखो किस प्रकार से राम का चरित्ता किस प्रकार से दस्तर जी का था तो हमें ये कथा सुनन रही है और उन्चमासमा साल है और लगातार हुती आ रही है हर वगत की साल बहुत अच्छी लग रही है नरम और चिकना सा दिखाई देता है और अंदर जब उसको खूल करके देखो तो उसमें कलिया आठ प्रकार आठ कलिया रहती है तो किसी सक्जन ने कहा कि जिसके अंदर आठ प्रकार के दोशिन वही मंत्रा है रावड को तो भगवान स्री राम चंदर जी ने मार दिया लेकिन मंत्रा को आज तक कोई नहीं मार पाया क्यों कि मंत्रा उसी जगह पर जाती है उसी जगह अपना काम समालती है जिस जगह पर सहयोग और सहयोग होता है जिस घर में संगठन रहता है उसी घर को बिगाड़नी का काम मंत्रा करती है क्योंकि लकडियों का जब गठा रहता है लकडियां इकठी रहती है तो उसको तोड़ने की कोशिस करो तूटेगी नहीं लेकिन एदिया आप एक लकड़ी को निकाल लो उसमेंसे तो वो तूट जाती है तो संगठन का होना बहुत जरूरी है परिवार में एक ता होना बहुत जरूरी है मंत्रा को पता था कि राजा दस्रक्स का परिवार एक है संगठन है इस परिवार में तू कैसे तोड़ू तो घर का मुखिया एक होता है न सारे तो मुखिया होते नहीं घर में जो अमारा बड़ा बुजुर्ग है वही मुखिया कहलाता है तो पकड़ती किसको है मंध्रा मुखिया को अब राजा दश्रत रानी कैकई को अधे के प्रे में करते थे इसलिए मंध्रा को ज्यात था कि रानी कैकई इस घर की मुखिया है यही मुखिया है तो कैकई को ही पकड़ना चाहिए मंध्रा का यी काम होता है मंध्रा विचार कर रही है क्या करूँ क्या करूं और यहां सारे देवगण एकठे हो करके चर्चा कर रहे हैं कि यह प्रभू आपका अवतार तो राज़ा विशेक के लिए नहीं हुआ था फिर आप यह सब यह क्यों कर रहें देखिए होई है वही जो राम रची राखा को करी तर्क बड़ाबही साखा प्रभू